और आपके यहां से एक ही नारा गुंस्ता था जब मैं यहां आया था मंच पे उस समय भाषण देने के लिए भगवान सिर्राम के राज्यावी सेक के बाद जब यहां पे मैं स्वागत भाषण के लिए उपस्तित हुआ था तो आपकी ओर से एक ही आवाज आई थी और वही उस्ता की परिक्सा की घड़ी आ चुकी है योद्या के लिए उत्तरब्रदेश वास्यों के लिए इसलिए आप सब मेरे साथ बोलेंगे सत्यसनातन धर्म की सत्यसनातन धर्म की सत्यसनातन हिंदो धर्म की भारत माता की भारत माता की सर्यू मैया की जैस्त्री राम आज के इस दिपोट्सो कारिक्रम में मर्यादा पुरसोत्तम भगवान सीर राम के चौदा वर्स के बनवास के उपरांत की स्मृतियों को इस्मृणिये बनाने के लिए और अयुद्या को उसका गौरो पलब्द करवाने के उद्देशे से प्रारंब राज्या विशेक और दिपोट्सो कारिक्रम के इस मुख्य समारो में उपस्तित प्रदेश की मानने राज्यपाल आधनिया स्रीमती आनन्दी वेन पटेल जी प्रदेश सरकार में मेरे बरिष्ट सयोगी उपमुख्य मंत्री से प्रदेश पाठक जी से राम जनभो में तीर्थ छेत्र ट्रस्ट के अध्यक्स मनिराम दावस चावनी के पूज्य महांत पूज्य निर्थ गुपाल दास जी महराज आज के समारो में उपस्तित पूज्य संतजन जगत गुरू सी सिधरा चारे जी महराज जगत गुरू सी रागवा चारे जी महराज जगद्गुरु बिद्ध्यावासकर स्वामी वासुदिवाचारी जी महराज जगद्गुरु पोज़ स्वामी विश्वेश परपन्नाचारी जी महराज दिगंबर अखाडा के सिमहंत सुरेशदाश जी महराज पूर सांसर वसिष्ट भौन अयुद्याके सिमहंत डॉक्टर राम विलास वैदान्ती जी महराज सिमहंत धरमदाश जी महराज सिमहंत अवधेशदाश जी महराज सिमहंत स involumी मैथली सुनरस जी महराज पोज्य संतजन प्रदेश सरकार में मेरे सयोगी मंत्रीगाण प्रदेश के बरिष्ट मंत्री सी सुर्य परताब साही जी प्रेटन और संस्कृति मंत्री सी जैवीर सिंग जी प्रदेश के सूक्सम लगु मद्यम उद्यम विभाग के मंत्री सी राकेश सचान जी अयोध्या के मान्य सांसत सी ललू सिंग जी महापौर सी महंत ग्रीश पति ध्रिपाटी जी जलापंचायद अध्यक स्रीमती रॉली सिंग जी मान्य विधायक गाण विश्व हिंदू परीशत से यहाँ पर पस्तित से दिनेज जी विविन सामाची सांस्कृतिक संगठनों के प्रतिनिधिकाण और उपस्तित सभी भाईयों बेहनों सबसे पहले अयोध्यावासियों को और प्रदेश वासियों को दिपावली की और इस दिपाथ सो की हिर्दै से बधाई देते वे आप सब का मैं अभिनंदन करता हो हम सबने अभी हजारों वर्स पहले प्रवुसिर्राम पुस्पग विमान से अयोध्या आये होंगे उस द्रिश्य को संजीव बनाने के लिए प्रदेश परकार के बाहन से एक हेलिकप्टर से प्रवुराम अयोध्या में आये भरत मिलन का कारिक्रम संपन्न हुआ और अभी मानने राज्यपाल महदै पुज्य संतों और प्रदेश सरकार के मंत्रियों अरिकारियों और समाजिक जीवन से जुड़ेवे विविन विभूतियों ने भगवान राम की अर्चना की राज्या विश्यक के इस कारिक्रम के हम सब साक्सी बने हैं हम सब सौभागे सालिय हैं कि इस कारिक्रम के हम साक्सी बन रहे हैं यह दुनिया के सो से अधिक देशों में पूरा कारिक्रम लाइब हो रहा है और हर जगे इस कारेक्रम को दिखाया जा रहा है कि कैसे उस समय भगवान राम आये होंगे और कैसे पुस्पक विमान उतरा होगा और कैसे फिर देपताओं ने आकाज से पुस्प वर्षा की होगी यह त्रिश्य भी आप सब ने आज यहां पर कुना देखा होगा वायोवेनो आज से साथ वर्ष पहले जब हम लोगों ने अयोध्या के दिपाउट्सों के कारेक्रम का सुभारंब किया था एक असमंजस किस्तिती थी कारिक्रम होना है नहीं होना है दिपावली का युद्ध्या के साथ जुडाओ होने के साथ साथ इसका पेड़नाम क्या होगा और उस समय सरकार के निर्णे उस समय के हमारे सभी स्योग्यों ने मिलकर के पुज्य संतों के सयोग से जन प्रतनिदियों के सयोग से जिस कारिक्रम को आगे वढ़ाया आज वा उत्तरप्रदेश का और अयोध्या का एक न केवल बड़ा कारिक्रम बना है बलकि आधनिय प्रणान मंत्री जी की एक भारत स्वेश्ट भारत की परिकल्पना को साकार करता हुआ देश और दुनिया का एक यूनिक इवेंट भी बन रहा है गत्वर्स हमारा सोभाग्य है आधनिय प्रणान मंत्री जी स्वयम इस कारिक्रम के साक्सी बने उनका मार्ग दर्सन उनका आश्रिवाद यहां करके मिला और आज उनीक आश्रिवाद और उनके मार्ग दर्सन और नित्रत्व में 500 वर्स के इंतजार को दूर करते भी अयोद्या में प्रवराम के जनुम्भूई पर भव्यमंदिर के कारिक्रम को भी हम सब अपने आँखों से बनते वे देख रहे हैं और जन्मरी माह के इंतजार में सभी संत सभी भग्त सभी सरदालुजन उस इंतजार के लिए अपने आपको त राज्य सरकार का मिला करके 178 प्रयोजनाओं पर 30,500 करोड उपे की धनरासी अयोध्या के विकास के लिए खर्च हो रहा है। तो जब तक राम लिला अपने स्वयम के भव्य मंदिर में दिराजमान होंगे तब तक भायो बेनो अयोध्या धाम में लगभग 50,000 करोड उपे की प्रयोजनाएं यहां पे मूर्त रूप लेती भी दिखाई देंगे। के प्रती आकर्शित नहीं हो रहा है। भगवान ने स्वयम ही कहा। कि अवद पुरी सम प्रिय नहीं सोव। यह प्रसंग जा नहीं कोव। कोव। यानि अयोध्या से अधिक प्रिय मेरे ले और कोई नहीं। यह प्रसंग हर कोई नहीं जानता है। और भईयोबेनों अयोध्या को भगमान राम के ही अनुसार उनकी प्रियनगरी के रूप में प्रस्तुत करने का दाहे तो यह डवल इंजन की सरकार पूरी प्रतिबदता के साथ निर्वहन करने के लिए तयार है। और पिछले साड़े नौ वर्ष से प्रधानवंत्री मोदी जी के नित्रत्तों में पुरे देश में और उत्तरवर देश में पिछले छे साड़े छे वर्ष से जिन कारिक्रमों को हम लोगों ने यहां पर प्रभावी डंक से लागू करने का कारे किया है। वे सब भी आपक सर्जु पावनि यानि जिस अयोध्या धाम की महिमा को प्रभु अपने स्री मुक्स्ते का रहे हो उस अयोध्या धाम के लिए कुछ भी योगदान दे देना यह जन्म और जीवन दोनों को धन्य करने जैसा होगा और भायोबेनों उसी जन्म और जीवन को धन्य करने के लिए यह जन्ता जनारदन भी पूझ्य संत जन्वी महामईम राज्यपाल जी भी और सरकार के मंत्री और अधिकारी गण भी यहाँ पर उपस्तित हो करके अपने जन्म और जीवन दोनों को धन्य करने के लिए लोग कल्याण के उस हेतों को आगे वढ़ाने के लिए आज यहाँ पर उपस्तित हुए हैं और भायो बेनो उसी अभियान के लिए आज हम सब आप से कहने के लिए हैं कि अयोध्या क तो हमारा क्या काम है? हमारा भी तो कोई दाहित तो बनता है अयोध्या वासियों को मैं इक बात के लिए अस्वस्त करता हूँ कि डवल इंजन की सरकार विकास के कारियों के लिए रयोध्या को दुनिया की सुन्दर तमनगरी बनाने के लिए जिसका सुरूप उभर रहा होगा जिसका एक जलक आप देख रहे होंगे और पिछले छे बार के विपोट्सों के कारिकरम का पैणाम आज आपको अयोध्या में इस विकास के इस मूर्त सुरूप को और भगवान राम के इस भव्य मंदिर को देख करके भी एसास हो रहा होगा हमारे पूर्वजों ने दीब प्रज्वलन और दीब दान की महता को वैसे नहीं रेखांकित किया है इसके आध्यात्मिक इसके भौतिक महतों भी है इसके आधिदैविक महतों भी है और इन सभी महतों को रेखांकित करने के लिए ही हमारे यहां इसको एक धार्मिक कर्मकांड के साथ और आयूजों के साथ जोड़ा गया और उसके पेणा हम आज यहां पर देखने को मिल ला है लेकिन अयुद्यावास्यों की जम्यदारी भी बनती है जब भगवान राम राम लला अपने भव्य मंदिर में विराजमान होने के लिए स्वेम आ रहे हैं पांसो वर्सों का एक लंपा इंतजार कित्ति सभा के साली हमारी पीड़ी है पुजय संतों ने, राजा महराजाओं ने, योद्धाओं ने, बीर योद्धाओं ने, अनेक उद्ध लड़े और भायोबेनों, यहाँ पे विश्व हिंदू परिशत और राष्टी स्यम से वक्त संके नित्रत्व में चला एक सदी का सबसे बड़ा संस्क्रिटिक अभ्यान, सदेए सोक सिंगल जी के नित्रतों में पुजय संतों ने पूजय संत संकलाचारे स्वामी संतान सांतानाच जी महराज रहे हो पूरा जीवन एक ही धे को लेकर के और वह धे था कि बगवान राम की भव्य मंदिर को पनरस्थापना की कारेक्रम को हर हाल में होना है और आजो साकार हो रहा है तो साकार होने के लिए अयोध्यावासियों को जिस अयोध्यावासियों के बारे में भगवान ने स्वयम कहा अतिप्रियमोही इहां के वासी तो उस अयोध्यावासियों की जम्यदारी भी बनती है कि भगवान जब आपको सबसे प्रियमानते हैं तो तो जब भगवान आ रहे हो तो जैसे दीपावली का कारिक्रम अयुद्यावास्यों ने पुरे दुनिया के सामने दीपाथ्सों के सरूप में प्रस्तुत कर दिया है ऐसे ही भगवान राम के 22 जन्वरी के अपने मंदिर में विराजमान करने के लिए जब प्रधान मंत्री जी आएंगे तो अयुद्यावास्यों को स्वागत की तैयारी उसी प्रकार की तैयारी के लिए अपने आपको तैयार रखना हो आप सब तैयार हैं सभी लोग तैयार हैं जैजै सीता राम सभी लोग तैयार हैं भाईो बेनो भगवान राम का याद रखना भगवान राम का राम मंदिर में विराजमान होना कि ए रामराज्य के इभार चिला को पुष्ट करना है मजबूत करना है जिसे प्रधान मंत्री जी ने पिशले साड़े नो वर्स के अंदर भारत के अंदर स्थापित किया है राम राज्य दैहिक, दैवीक, भवतिक तापा राम राज नहीं काहों व्यापा सब नरकरह परस पर पिरिती, चलही स्वधर्म, नित, सुत, नीथी जाए वह कोई आब्दा हो, कोई दैवी आब्दा हो, आतंग बाद की समस्या हो, नकसल बाद की समस्या हो, हिनसक जानवरों की समस्या हो या फिर किसी भी प्रकार की दुख और दलिद्र सारिक और मानसिक पीड़ा हो इन सबसे मुक्ती एक ऐसी बिवस्था जो हर व्यक्ति को खुसाली के मार्ग पर आगे ले जा सके है गरीबों के लिए जो योजनाय बनी हर घर में सोचाले बन गया हर गरीब के लिए आवास की विवस्था हो गई हर गरीब को विद्दुत की कनेक्शन मिल गया हर गरीब के घर में स्वास्ते इंधन के लिए उज्जला योजना के कनेक्शन मिल गया हर गरीब के स्वास्ते के लिए आयुस्मान भारत की पांचलाग रुपे की स्वास्ते बीम का कवर मिला है हर गरीब के लिए वे सभी सुवधाएं और अपने और पराय का आभास वायो बेनों तब होता है जब यक्ति संकर्ट में होता है हमने पहले दिपोट्सों को पुरी भबिता के साथ एक नहीं उचाई तक पहुचाते रहे लेकिन अगले तीन वर्स हमारे ले कठिन थे जब करोना महामारी ने आघेरा था लेकिन तब भी हमने दिपोट्सों के कारिक्रम को बाधित नहीं होने दिया और हम तो आब आ रही हैं मानने राज्यपाल महोदै भी हर कारिक्रम में भागिदार बनती थी कितनी भबिता के साथे सभी कारिक्रम होते थे और उस समय फिरी में टेस्ट फिरी में उपचार फिरी में वैक्सीन दुनिया के अंदर वैक्सीन फिरी में देकर के करोना जैसी दुनिया की इस सदी की सबसे बड़ी महमारी को ऐसे समाप्त क्या प्रधान मंत्रीची ने जैसे छू मंतर होकर के एकदम वैक्सीन रामबान साबित हो गई भारत का वैक्सीन सबसे प्रभावी हुआ मातर नो महिने के अंदर वैक्सीन बन जाना आज तक कभी नहीं बन पाया अकेले भारत ने बना के दिखाया ये नित्रत्तो का गुण है और भायो बेनों यही नहीं इस दोरान कोई भुकमरी का सिकार भी नहों अगर रामराज्य की बात कर रहे हैं जाति मत और मजभ के आधार पर नहीं सर्वे भौनतु सुखिना सर्वे सुन्तु निरामया के भाव के साथ कारे करेंगे सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ जो कारे किया वो पेढ़नाम भी हमारे सामने 80 करोड लोगों को पिछले 3 वर्सों से फिरी मेरासन और अगले 5 साल तक भी फिरी मेरासन सब को पराप्त होता रहेगा किसी को चिंता करने की आउसकता नहीं क्योंकि डवल इंजन की सरकार भगवान राम को आराध्यमान करके आदर समान करके कारे कर रही है और उसी भगवान राम को आदर समान करके आज एक बार फिर हम सब अयोध्या में आये हैं अयोध्या वास्चों की जम्मेदारियव और ज़्यादा बन रही है आतिति सेवा का अतिति देवो वहवा का पवित्र अभिहान के साथ हमें जुड़ना है याद रखना अयोध्या में जितने प्रेटक और सरदालू वर्समान में आ रहे हैं 22 जनवरी के बाद यानि मकर संकान्ती के बाद इसकी संख्या इससे दस गुना होने जा रही है और मैं तो आभारी हूँ यहां के सभी पुझ संतों का यहां के जन प्रतनिधियों का यहां के ब्यापारियों का यहां के नागरिकों का समाज से जुड़ेवे अलग-अलग सबके का जिन्होंने विकास के मार्ग में कोई बादा नहीं आने दी कोई बहरियम नहीं आने दिया कोई भी कहा कि नहीं अयोध्या उपेक्सित थी अब अयोध्या उपेक्सित नहीं होगी राम लला आ रहे हैं राम लला के आने के पहले अयोध्या भब्य बन जानी चाहिए दुनिया की सबसे सुन्दर तम नगरी बन के रूप में आ जानी चाहिए और भजयोवेनों इसी का प्रिणाम है कि 30,500 करोड उपे से दिक की प्रियोजनाएं एक साथ अयोध्या में उतरती भी दिखाई दे रही हैं इस औसर पर मैं एक बार फिर से पुरे प्रदेश वास्यों को विपावली की सुपकामनाई देता हूँ बदहाई देता हूँ विपावली की साथ अगर हम समाज को भी उसके साथ जोड़ने विपावली की समाज की हर तपके को जोड़ने का अयोजन है और भगवान ने यही किया था अयोध्या से गए निसादराज को गले लगा लिया जंगल में गए चित्रकूठ में गए रिशी मुनियों के आश्रमों में जाकरके उन्हें अभय होने के लिए एक संकल्प लेकरके बढ़े और एकी संकल्प बता निस्चरहीन करो मही भुज उठाए प्रणकीन और भायो बेनो राक्सस विहीन कर दिया इस धरती को बड़े-बड़े राक्सस थे उनके बाद बड़ी-बड़ी पीमे थी बड़े-बड़े उनके पास सेनाएं थी सब स्वहा हो गए और भायो बेनो जंगल में उन्होंने माता सबरी के भी जूठे बेर खाए बनवास्यों को गिर्वास्यों को गले से लगाया चामवंत भी हुनमान भी अंगद भी सुग्रीव भी उनके मित्र बने मरसी अगस्त का भी आश्रीबाद लिया सेतुबंद का निर्मान भी किया और अयोध्या आगमन पर रामराज्य की आधार सिला की नियों को रख करके दुनिया की सबसे आधर्स विवस्ता की रूप में किसी एक विवस्ता को दुनिया आज भी मानती है वर रामराज्य की विवस्ता को मानती है और रामराज्य किसी आधार सिला आधार भूमी को देखने के लिए बायो बेनो उत्तर व्रदेश में अयोध्या में आज 54 देशों के एमबेज़र्स और राजनाई का रहे हैं खुशी देर में उनका आगमन होने जा रहा है वे दिपोट्सों के साक्सी बनेंगे सर्यू आर्थी के साक्सी बनेंगे और अयोध्या किस भबेता का उलोकन अपने आखों से करेंगे और सच्मुच अयोध्या वास्यों का अबिनंदन भी सौसर पर करने का एक सोभागी हम सब को प्राप्त होगा और इसलिए 22 जनवरी के इस महत्तों के लिए हम सब तयार अभी से तयारी सुरू करें यह हम सब का अपना आयोध्या वास्यों का संतों का हर व्यक्पी पूरे प्राणपन के साथ जुड़ करके सिराम जनभूमी तीर्थ जेत्र ट्रस्ट के साथ मिल करके सरकार के साथ मिल करके अगर इस कारिक्रम के साथ हम जुड़ेंगे वायोबेनों हमारी अयोध्या दुनिया की सुन्दर तम्रगरी के रूप में स्तापित होगी और इस विश्वास के साथ मैं आप सब को एक बार फिर से अपनी मंगल कामना देता हूँ दिपावली की फिर्दै से बधाई देता हूँ अपनी सुपकामना ही देता हूँ और मुझे विश्वास है कि हम सब मिल करके प्रभुस्दी राम के भावनाओं के अंडूप उनके आदर्सों के अंडूप अयोध्या को और उत्तर प्रदेश को बनाने के इस लक्स की दिसा में अगरसर होंगे मैं एक बार फिर से आज के इस कारिक्रम में माहमईन राज़्यपास जी का वो जय संतों का आगत सभी अतितियों का और दुनिया के 54 से दिक देशों से आ रहे हैं सभी राजनेकों का फिरते से स्वागत और अभिनंदन करते हुए अपनी बानि को यहीं बेवराम देता हूँ जैजेश्टीता राम जैजेश्टीरीराम बहुत बहुत भन्यवाद माननी मुख्यमंतरी महोदय और आज एक हिंदी के राश्ट्री समाचार पत्र में माननी मुख्यमंतरी का एक लेख छपा था और उस लेख में माननी मुख्यमंत्री ने स्वयम लिखा था कि आयोध्या बदल रही है और माननी मुख्यमंत्री योग्यारतनात का संबोधन आप सुन रहे थे कि किस तरह से भगवान श्रीराम ने समाज के हर पंग से खुद को जोड़ा और सबका उधार किया जब आयोध्या से निकले प्रभूश्यराम केवट राज निशाद राज को गले लगाया जब गंगा पार हुई और भगवान श्रीराम असमंजस में थे कि आखर केवट को देना क्या है तब वैदेही ने अपने अगूटी केवट को देने की कोशिश की लेकिर केवट ने मना कर दिया और वहाँ निशाद राज को प्रभूश्यराम गले लगाते हैं आरण में जब जंगल पहुचते हैं प्रभू शिराम तब वो उधार करते हैं अहिल्या का, शिला जैसे अहिल्या हैं पत्थर उपी हैं, दिल उनका पाशाड हो चुका है, लेकिन भगवान शिराम गौतम रिशी की पत्नी अहिल्या का उधार करते हैं और समाज को इस में क्या कहती हैं वो भी आपको सुनवाएंगे इससे पहले मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ ने तमाम बड़ी बातों का जिक्र किया कि कैसे अयोध्या बदल रही है कैसे सवर रही है